हर जख्म दिल का तुझे दिल से दुआ दे, हर जख्म दिल का तुझे दिल से दुआ दे, खुशियां तुझे गम सारे मुझको खुदा दे, तुझको भुला ना पाया मेरी बेबसी है तू, मेरी जिंदगी है तू, मेरी हर खुशी है।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और चलिए आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं Reasoning में वेन डायग्राम। अभी तक अपने चैनल पर ये टॉपिक नहीं पढ़ाया गया था, तो जो जो टॉपिक अभी तक नहीं पढ़ाया मैंने वो सारे टॉपिक मैं लेकर आ रहा हूँ। हालांकि वीडियो तो अपने चैनल पर लगभग 1200 से ज़्यादा वीडियो अपलोड हो चुका है, लेकिन ये बचा हुआ था। अब स्मार्ट बोर्ड की मेहरबानी है कि यहाँ पर इसे पढ़ाना बहुत आसान है, कुछ लिखने की ज़रूरत है नहीं, डायरेक्ट खटाखट समझ में आने वाला है। तो दोस्तों आज बने रहिएगा इस वीडियो में। ये तो पहला पोस्टर है, दूसरे क्वेश्चन से शुरुआत हम आज करेंगे यहाँ से। तो यहाँ से जो शुरुआत करेंगे इसमें सबसे पहले हम आपको बता दें कि इसमें होता क्या है। सबसे पहले एक नया बेसिक, बेसिक कॉन्सेप्ट हमें जानना बहुत ज़रूरी होगा। तो दोस्तों मैं आपसे बात ये करूं कि कोई चीज अगर ऐसे ड्रॉ किया हुआ है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि एक चीज जो है दूसरे में पूरी तरह समाया हुआ है, यानी ये अलग नहीं है। अच्छा, ऐसे करने का मतलब ये होता है कि कुछ ये वाला ये है और कुछ ये वाला ये है, नहीं? अगर मान लो ये ए है और ये बी है, इसका मतलब कुछ ए बी है कुछ बी ए है, और यहां ए लिख दिया यहां बी लिख दिया, इसका मतलब कि पूरा ए जो है किसके अंदर है, बी के अंदर है। अब देखिए, अब अगर कभी ऐसा लिखा है, इसका यह मतलब है कि ये दोनों अलग-अलग चीज है, इन दोनों के बीच कोई संबंध ही नहीं है, समझ रहे हैं? तो आइए अब हम इसी कॉन्सेप्ट के आधार पर बात करेंगे। सबसे पहले देखिए, कहता है कि निर्देश दिए गए प्रत्येक प्रश्न में तीन प्रकार की वस्तुओं को, वस्तुओं के समूह दिए गए हैं। आपको नीचे दिए गए चार क्रमिक आरेखों में से उस आरेख को ज्ञात करना है जो कि प्रश्न में दिए गए तीनों वर्गों के समूह के संबंध को सही रूप से निरूपित करता है। तीन वर्ग के हैं, चीजें हैं, जैसे सोना, गहना, चांदी, डॉक्टर, पुरुष, कलाकार, जीव, मनुष्य, ग्रह, विज्ञान, भौतिकी, रसायन। ये चार ऑप्शन नहीं है, ये चार क्वेश्चन ही हैं। यहां पर मैं आपसे ये बात कहूं कि सोना, गहना, चांदी के लिए इसमें से कौन से डायग्राम सही होगा, तो सबसे पहली बात एक बात जान लीजिए, ये भी एक जनरल नॉलेज की बात है। अगर आपके पास जनरल नॉलेज नहीं है, मतलब सोना का क्या होता है, चांदी का क्या होता है, गहना किस किस चीज का बनता है, ये चीज आपको नहीं पता है, तो इसमें थोड़ा सा आप मिस्टेक करते हैं। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप मिस्टेक नहीं करेंगे। ध्यान दीजिएगा, यहां पर दिया हुआ है सोना, गहना, चांदी।
आपको पता है कि गहना, कुछ गहना सोना का भी होता है, कुछ गहना चांदी का भी होता है, कुछ गहने दूसरे धातु के भी होते हैं। यानी हम इसमें से यह कह सकते हैं, आपको कुछ लोग को दिमाग में यह आएगा कि ये जो गहना है ये गहना हो गया और गहना के अंदर सोना चांदी आ गया, तो गहना के अंदर और कुछ भी हो सकता है, इसलिए इसको आंसर नहीं करना है। खैर ये चीजें आपके दिमाग में नहीं आएगा। ये अगर किसी को आ रहा है तो इसमें क्या है ना कि कुछ गहना सोना, कुछ सोना गहना, कुछ चांदी सोना, कुछ चांदी गहना, तो ये गलत है। चांदी गहना नहीं, चांदी गहना में जाएगा, चांदी गहना हो सकता है, कुछ गहना चांदी का हो सकता है, कुछ गहना सोना का हो सकता है, लेकिन कुछ सोना चांदी हो जाएगा ऐसा नहीं होगा, तो ये गड़बड़। अब देखिए आपके दिमाग में ये, अगर ये गहना है तो कुछ गहना चांदी का भी होता है, कुछ गहना सोना का भी होता है, कुछ गहना तो और धातु का भी होता है, तो ये वाला सही आंसर होगा आपका ऑप्शन एक। अब देखिए अगर हम अगले सवाल पर बात करें दूसरा पर, कि डॉक्टर, पुरुष और कलाकार। कुछ लोग के तो दिमाग में आता है कि डॉक्टर, पुरुष और कलाकार अलग-अलग चीज है, लेकिन आपको ये पता करना होगा कि कुछ कॉमन बात है। ये डॉक्टर, पुरुष और कलाकार, पुरुष ऐसा चीज है जो डॉक्टर भी होगा और कलाकार भी होगा, पुरुष ऐसा चीज है जो डॉक्टर भी होगा और कलाकार भी होगा। दोस्तों इस बात को यहां ध्यान रखिएगा। तो आप इसमें कह सकते हैं कि इसमें अगर आपका दिमाग चल रहा है कि भाई ये पुरुष हो गया और एक डॉक्टर हो गया, एक कलाकार हो गया, तो इसका मतलब है कि डॉक्टर कलाकार नहीं होगा, कलाकार डॉक्टर नहीं होगा, तो ये गड़बड़ है, तो ये नहीं होगा। इसमें ये हो सकता है कि कोई पुरुष डॉक्टर भी होता है, कलाकार भी होता है, चाहे कोई कलाकार पुरुष भी होता है, कोई कलाकार डॉक्टर भी होता है। यानी आपका जो सही आंसर होगा ये दो वाला हो जाएगा इसका। आगे देखिए, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा। अब इसमें ये नहीं कहिएगा, इसको मारने का मतलब ये होता है कि ये तो पुरुष हो गया और ये डॉक्टर हो गया, ये कलाकार हो गया, तो क्या डॉक्टर कलाकार नहीं हो सकता है? अब मुझे देख लीजिए, मैं पढ़ाने के साथ साथ गाना गाता हूं, तो मैं मान लो कि सिंगिंग करता हूं, आपके हिसाब से भले ही मैं सिंगर नहीं हूं लेकिन गाना गाता हूं तो सिंगर तो हूं ही, तो चलो मैं सिंगर भी हूं टीचर भी हूं। तो ये क्या हुआ, यहां पर आ गया कि कुछ सिंगर जो होगा टीचर भी हो सकता है, कलाकार, कलाकार यहां डॉक्टर, तो ये तीनों चीज हो सकता है, यानी डॉक्टर पुरुष कलाकार, ठीक है। आगे देखिए, जीव मनुष्य अग्रह, जीव मनुष्य अग्रह, जीव मनुष्य ग्रह। दोस्तों देखिए बहुत ही जबरदस्त चीज आ गया यहां पर आपके सामने, ये बहुत ही जबरदस्त चीज है। क्वेश्चन हमारा क्या कहता है जानते हैं? हमें कह रहा है कि जीव मनुष्य अग्रह, मनुष्य के अंदर जीव आ जाएगा, सॉरी मनुष्य जो है जीव के अंदर आएगा, जीव के अंदर। तो ये हो गया आपका जीव, बड़ा वाला क्या हो गया जीव, और जीव के अंदर कौन आ जाएगा? मनुष्य। मनुष्य जीव ही तो है, लेकिन ग्रह इनसे हटके है, तो ऑप्शन तीन सही हो जाएगा। आगे देखिए, विज्ञान, भौतिकी और रसायन। विज्ञान, भौतिकी और रसायन, तो विज्ञान के अंतर्गत भौतिकी भी होगा, रसायन भी होगा, लेकिन भौतिकी रसायन नहीं होता है, रसायन भौतिकी नहीं होता है। ये वाला सही होगा क्योंकि ये हो गया आपका विज्ञान, विज्ञान के अंदर हो गया भौतिकी, भौतिकी और रसायन दोनों किसके अंदर? विज्ञान के अंदर। लेकिन ना तो ना तो भौतिकी रसायन होगा और न ही रसायन भौतिकी होगा, क्योंकि दोनों अलग अलग विषय है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अब आते हैं एकदम अभ्यास प्रश्न पर। तो वो सारी चीजें हम बेसिक सीख रहे थे। यहां पर देखिए सवाल आपके सामने, पहला सवाल, निम्न आरेख में तीन वर्गों के बीच सर्वोत्तम संबंध ज्ञात कीजिए, छात्र, बच्चे, चिड़िया। आपको प्रयास करना है कि ज्यादा से ज्यादा कौन सी चीजें कॉमन हो सकती है। देखिए कॉमन करने की कोशिश करना है। बच्चे, छात्र, चिड़िया, तो छात्र भी बच्चे होते हैं, यानी कुछ बच्चे छात्र भी हो सकते हैं और कुछ बच्चे चिड़िया भी हो सकते हैं, यानी कि बच्चे तो दोनों में होते हैं ना, छात्र में भी होते हैं, चिड़िया में भी होते हैं, यानी हमारा आंसर ऑप्शन चार हो जाएगा दोस्तों। अब आप कहेंगे कि बच्चे छात्र ये वाला हो जाता, चिड़िया अलग हो जाता, बहुत लोग इसको आंसर मारेंगे, लेकिन बताइए चिड़िया के बच्चे होते हैं कि नहीं होते? होते हैं। तो कुछ बच्चे चिड़िया भी हो सकते हैं और कुछ बच्चे छात्र भी हो सकते हैं। तो हमारा आंसर ऑप्शन चार। कॉमन क्या हो सकता है इस पर गौर करना है। देखिए निम्नलिखित में से कौन सी आकृति शिक्षकों, प्रोफेसर और क्लर्कों को बीच संबंध भली भांति दर्शाती है? अच्छा, शिक्षक का क्या मतलब होता है? शिक्षक का मतलब जो शिक्षा देने वाला हो, और प्रोफेसर का क्या काम है? शिक्षा ही देते हैं। यानी कि हमारे शिक्षक जो शिक्षक के अंदर हमारा प्रोफेसर हो जाएंगे, ये शिक्षक हो गया बड़ा वाला डायग्राम, और उसके अंदर प्रोफेसर हो गया। प्रोफेसर का काम ही तो पढ़ाना है। और एक जो बचता है क्लर्क, क्लर्क का काम पढ़ाना नहीं है, ये अलग हो गया। तो ये आपका हो गया शिक्षक, ये हो गया आपका प्रोफेसर, और इन सब से हटकर काम है क्लर्क का, तो ये अलग हो गया। ठीक है, अब मनुष्य होता था, मनुष्य में ये सारे मिले जुले होते, मनुष्य में शिक्षक भी आ जाते, प्रोफेसर। अच्छा, अगर ऐसा होता कि एक मनुष्य होता, एक क्लर्क होता और एक शिक्षक, तो ऐसे होता, क्योंकि बड़ा वाला मनुष्य कह सकते थे, एक शिक्षक कह सकते थे, क्लर्क कह सकते थे। शिक्षक क्लर्क नहीं होगा, क्लर्क शिक्षक नहीं होगा, दोनों का अलग अलग पेशा है। ठीक है, आगे देखिए अगला तीन नंबर, निम्न आकृति में कौन सी राजनीतिज्ञ, ठेकेदार और मोमबत्ती के बीच संबंध दर्शाता है? कुछ लोग का जो आंसर आ रहा होगा वो इसमें है ही नहीं। कुछ लोग तो इस सवाल का आंसर ये करते हैं, राजनीतिज्ञ, ठेकेदार और मोमबत्ती, राजनीतिज्ञ, ठेकेदार, मोमबत्ती, तीनों अलग अलग चीज बना दिए, गड़बड़ है।
गड़बड़ यह है कि राजनीतिज्ञ और ठेकेदार कोई व्यक्ति ही होता है, यानी हम कह सकते हैं कि कोई नेता ऐसा भी तो होता है जो ठेकेदार होता है, कोई ठेकेदार भी नेता बन जाता है। यानी कहने का मतलब इसमें ऐसा होगा कि राजनीतिज्ञ और ठेकेदार, राजनीतिज्ञ और ठेकेदार एक दूसरे से मिला जुला होगा। कुछ राजनीतिज्ञ ठेकेदार भी होता है, कुछ ठेकेदार राजनीतिज्ञ भी होता है, लेकिन मोमबत्ती एक अलग चीज है। हमारा आंसर ऑप्शन चार हो जाएगा। इस सवाल का आंसर कौन हो जाएगा? ऑप्शन चार हो जाएगा। आइए दोस्तों, हमारा चौथा सवाल, सवाल का निम्न में से कौन सी उत्तराकृति, उत्तर जो है चित्र, उत्तर चित्र विमान, रेलगाड़ी, यात्रा के बीच संबंध को दर्शाता है। मतलब विमान, रेलगाड़ी और यात्रा। यहां देखिए आपके दिमाग में दो तरह की चीजें आएंगी। एक तो आएगा कि भाई ये यात्रा हो गया और यात्रा के अंदर विमान हो गया और रेलगाड़ी, दोनों यात्रा के अंदर। तो एक तो आपके दिमाग में ये चीज आएगा। दूसरा चीज यहां पर आएगा कि एक यात्रा हो गया और कुछ यात्रा विमान से भी किया जा सकता है, कुछ यात्रा रेलगाड़ी से भी किया जा सकता है। याद करिए सोना, चांदी और गहना वाला। जब कोई चीज किसी और चीज से भी किया जा सकता है तो कुछ चीजें उसके लिए छोड़ दीजिए। यानी ये डायग्राम ऐसा होगा कि यात्रा हो गया और कुछ यात्रा विमान से भी हो सकता है और कुछ यात्रा रेलगाड़ी से, और बाकी कुछ यात्रा तो किसी और भी चीज से होता है, बस, ट्रक, कार, कुछ से भी हो सकता है। यानी ये सही होगा। जैसे मैंने अभी थोड़ा देर पहले बताया था कि गहना, गहना हो, चांदी हो और सोना हो, तो हम यहां पर यह कहेंगे कि गहना, कुछ गहना सोना से भी, कुछ चांदी से भी और कुछ तो और चीजों से भी बनता है। इसलिए हमारा आंसर ये होगा, ये वाला नहीं होगा। ठीक है, आपको आंसर कौन करना है? ऑप्शन तीन करना है। आगे देखिए, आगे है कौन सी आकृति हॉकी खिलाड़ी, रबर बालों और कवियों के बीच का संबंध निरूपित करता है? हॉकी खिलाड़ी, रबर बॉल, रबर बॉल है ये, और कवि के बीच। देखिए हॉकी खिलाड़ी कोई व्यक्ति होगा और कवि भी कोई व्यक्ति होगा, तो कवि भी खिलाड़ी हो सकता है, खिलाड़ी भी कवि हो सकता है, ये खेलने की चीजें हैं। तो शौक होता है, कोई कवि खिलाड़ी है, खेल रहा है, लेकिन रबर बॉल एक अलग चीज है। तो हमारा इसमें से कौन हो जाएगा? हमारा इसमें से हो जाएगा, क्योंकि अब ये नहीं सकते कि कह सकते हैं, अच्छा कुछ लोग के दिमाग में ये वाला और ये वाला आएगा। ये हो गया आपका रबर बॉल, एक कवि हो गया, एक खिलाड़ी हो गया, हॉकी खिलाड़ी। कुछ लोग के दिमाग में आएगा कि सर हॉकी खिलाड़ी कवि हो गया और ये रबर बॉल। नहीं, सारे हॉकी खिलाड़ी कवि होंगे ये जरूरी नहीं है, या सारे कवि हॉकी खिलाड़ी ही होंगे ये जरूरी नहीं है, इसलिए ये गलत है, ये वाला गलत है। लेकिन कुछ कवि खिलाड़ी हो सकते हैं, कुछ खिलाड़ी कवि भी हो सकता है। और यहां पर आप रबर बॉल को अलग रखेंगे और आंसर हमारा पांच हो जाएगा। ठीक है, यानी पांचवा फिगर सही है जो उत्तर चार में है, ऑप्शन चार में।
आइए अगला बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए जरा, छह नंबर देखते हैं। कहता है निम्न में से कौन सी आकृति लड़कों, विद्यार्थी और खिलाड़ियों के बीच संबंध को भली भांति दर्शाता है? किसके किसके बीच? लड़का, विद्यार्थी और खिलाड़ी। लड़का, विद्यार्थी और खिलाड़ी, लड़का, विद्यार्थी, खिलाड़ी। कुछ लड़का विद्यार्थी होता है, कुछ लड़का खिलाड़ी होता है। लड़का, विद्यार्थी, खिलाड़ी, ये सारे गुण किसी एक व्यक्ति में भी हो सकता है, नहीं हो सकता है? ऑप्शन एक बिल्कुल सही है, कुछ खिलाड़ी विद्यार्थी होता है, कुछ विद्यार्थी खिलाड़ी, कुछ खिलाड़ी जो है लड़का होता है। तो आपका ऑप्शन एक बिल्कुल सही है। हम बढ़ेंगे अगले सवाल पर। आगे आठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित आकृति में से किस रेखाकृति द्वारा आदमी, डॉक्टर, कुत्ता को निरूपित किया जा सकता है? इसमें से आपको देख लेना है आदमी, डॉक्टर और कुत्ता। देखिए जो डॉक्टर, ये देखिए आदमी, डॉक्टर जो होगा वो डॉक्टर आदमी के अंदर आ जाएगा, तो डॉक्टर आदमी के अंदर आ गया और कुत्ता अलग हो गया। आपका ऑप्शन दो सही है। इसको कह नहीं सकते हैं क्योंकि सारा कुत्ता डॉक्टर हो और सारा डॉक्टर आदमी हो, ये बात गलत है। आप इसको भी नहीं कह सकते कि डॉक्टर के अंदर आदमी या कुत्ता दोनों हो सकता है, नहीं, ये भी गलत। डॉक्टर कुत्ता नहीं होता है, और कुछ कुत्ता डॉक्टर होगा, कुछ डॉक्टर आदमी होगा, ऐसा नहीं होगा। मतलब कुछ डॉक्टर जो है कुत्ता होगा, कुछ कुत्ता आदमी होगा, ऐसा नहीं होगा। तो आपका आंसर कौन होगा? ऑप्शन दो होगा, क्योंकि डॉक्टर आदमी के अंदर आ जाएगा और जो डॉक्टर होगा आदमी होगा ही, या महिला भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर महिला नहीं चर्चा हुआ है। आदमी जो होगा डॉक्टर होने के लिए आदमी होगा, चूंकि इसमें महिला है नहीं, तो जो डॉक्टर होगा वो आदमी होगा ना, तो डॉक्टर आगे आदमी के अंदर और कुत्ता कुत्ता हो गया अलग। ऑप्शन दो सही हो गया। आइए अगला आठ नंबर क्या कहता है? नौ नंबर पहले, नौ, निम्नलिखित में से कौन सी आकृति हाथियों, भेड़ियों और जानवरों के बीच संबंध बताता है? देखिए मस्त है, यहाँ जानवर के अंदर हाथी भी आ सकता है, भेड़िया भी आ सकता है, लेकिन भेड़िया हाथी नहीं होगा, हाथी भेड़िया नहीं होगा। ऑप्शन एक बिल्कुल सही होगा। ठीक है, आगे चलिए, क्योंकि जानवर के अंदर हाथी भी आ सकता है और भेड़िया भी आ सकता है। अगला बढ़ेंगे, अगला है दस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी आकृति मिनटों, दिनों और महीनों के बीच संबंध को बताता है? देखिए मिनट मिनट से आपका दिन बन गया और दिन दिन इकट्ठा हुआ तो आपका महीना बन गया। ऑप्शन एक बिल्कुल सही। अगला सवाल पर बढ़ेंगे और देखते हैं अगले सवाल को। ग्यारह, निम्नलिखित में कौन सी आकृति पुरुषों, पिताओं और वकीलों के बीच संबंध दर्शाता है? देखिए पुरुष, पिता, जो पिता होगा वो पुरुष होना बिल्कुल जरूरी है, तो पिता के अंदर पुरुष हो गया। दोस्तों ध्यान देना, एक पिता और पिता जो होगा वो पुरुष ही होगा, पुरुष के अलावे कोई पिता नहीं बन सकता। देखिए, और उसके बाद वकील, तो वकील जो होंगे, ये पिता हो गया अंदर, पिता, पिता जो होगा वो पुरुष ही होगा, और वकील हमारे पिताजी भी हो सकते हैं, किसी और के भी हो सकते हैं, तो वकील जो होगा पुरुष हो सकता है और पिताजी भी वकील हो सकते हैं। तो ऐसे होगा। इसमें आपका डायग्राम कौन सा हो जाएगा, देखिए ऑप्शन एक हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला, अगला कहता है बारह नंबर, नीचे दिए हुए रेखा चित्र में कौन सी रेखा चित्र पति पत्नी और परिवार के पारस्परिक संबंध को सही प्रदर्शित करता है। कुछ लोग तो यही पति पत्नी के बीच पारस्परिक संबंध में गड़बड़ा जाते हैं। कुछ लोग ये समझ लेते हैं कि भैया या तो यह हो जाएगा, लेकिन ये तो गलत है क्योंकि कुछ परिवार पति कुछ परिवार पत्नी, ये नहीं चलेगा। इसमें से आप गौर कीजिए, आ कुछ पति पत्नी हो जाएगा, चाहे कुछ पत्नी पति हो जाएगा और तब वो परिवार हो जाएगा, ऐसे नहीं होगा, क्योंकि पति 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 होता है, पत्नी नहीं होता है, चाहे कितनों पत्नी अटैक कर ले पति पर। तो ध्यान दीजिएगा, कुछ पति पत्नी नहीं होगा और कुछ पत्नी पति नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा, वो दोनों अलग अलग चीज़ है। लेकिन परिवार का दोनों हिस्सा है, तो परिवार के अंदर पति भी और पत्नी भी। अभी नहीं कह रहा कि दोनों सटल ना है तब पारस्परिक संबंध नहीं है, सब संबंध है यहाँ पर, पति पत्नी है, है ना। तो ध्यान दीजिएगा, आगे बढ़ते हैं। अगला तेरह नंबर, इनमें से कौन सी आकृति समचतुर्भुजों, चतुर्भुजों और बहुभुजों को दर्शाता है? दोस्तों चतुर्भुज बहुभुज है, चाहे चतुर्भुज कोई भी हो, कोई भी चतुर्भुज हो, आप बताइए, आप सम चतुर्भुज हो तो चतुर्भुज के अंदर आ ही जाएगा। तब पहले इस सम चतुर्भुज, सम चतुर्भुज है तो चतुर्भुज के अंदर आ ही गया, और चतुर्भुज जो होता है बहुभुज के अंदर आ ही जाता है। आपका ऑप्शन एक सही हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आया होगा आसानी से समझ में, आया है आसानी से समझ में तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अच्छा, आपके लाइक करने से पैसा नहीं मिलता है, लेकिन ये लगता है कि आपको सच में समझ में आया है और मेरा जो मेहनत किया हुआ था ये परिणाम सही दिशा में आ रहा है। तो दोस्तों इससे हमारे अंदर हौसला बढ़ता है और वीडियो बनाने का हिम्मत होता है। तो ज़रूर बताइएगा, कमेंट करिएगा। और इस पर हम चाहते हैं कि एक पार्ट और आना चाहिए, तो आप लोग की इच्छा जैसा हो कमेंट में ज़रूर बताना। और हाँ, Reasoning का अगर फुल कोर्स आपको लेना है, देखिए यूट्यूब पर मैं हमेशा फ्री पढ़ाऊंगा, पढ़ा रहा हूं, लेकिन एक जगह जहां आप कोर्स ले सकते हो, टेस्ट दे सकते हो, वो सब फ्री है, तो सारे ऐप में वो व्यवस्था हो सकता है। और उसके लिए मैंने नीचे लिंक दे दिया है, जाकर ले सकते हैं। Your classes app पर सब कुछ उपलब्ध है। वीडियो देखने के बाद वहाँ पर अभ्यास प्रश्न लगाने के लिए आपको आंसर भी बताएगा, सही है गलत है क्या है नहीं है, तो सारी चीज़ें आता है, कितना रैंक कितने विद्यार्थी हैं, वो सारी चीज़ें वहाँ दिखाएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। हाँ, वो कोर्स चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप चेक कर सकते हैं, बहुत मामूली सी चार्ज है उसका। Thank you.